तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक बुरी खबर बता दूं कि इंडिया में पेट्रोल का प्राइस बढ़ने वाला है। इंडिया नहीं बल्कि सभी कंट्री में पेट्रोल का प्राइस बढ़ने वाला है। अगर आपने न्यूज़ नहीं सुना होगा तो सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ सुना देता हूं। सारे लोग सरकार के ऊपर ठिकरा फोड़ेंगे कि भाई सरकार ने पेट्रोल और डीजल का प्राइस बढ़ा दिया है। तो सबसे पहले आप यह न्यूज़ देखिए, उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा। अगर आप चेक करना चाहते हैं कि देश में डीजल और पेट्रोल का प्राइस क्या है तो आप अपने फ़ोन से ही चेक कर सकते हैं लाइव, आज के दिन में क्या है, कल के दिन में क्या था, परसों के दिन में क्या था।
और इस समय की एक और बहुत बड़ी खबर यह है कि अमेरिका और ब्रिटेन ने रशिया के तेल और गैस आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है, लेकिन पुतिन ने चेतावनी दी है कि ऐसा होने से वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की सप्लाई रोक देंगे और यूरोप को उसकी जरूरत की गैस सप्लाई भी अब रशिया बंद कर देगा। और अगर रशिया ऐसा कदम उठाता है तो कच्चे तेल की कीमतें 300 डॉलर प्रति बैरल तक पहुंच जाएंगी, जो पहले से ऐतिहासिक स्तर पर पहले से ही इतनी ऊंची हैं। आज युद्ध की वजह से कच्चे तेल की कीमतें एक सौ उनतालीस डॉलर प्रति बैरल पहुंच गई हैं, जो 2008 के बाद की सबसे ज्यादा कीमत है। इसका सीधा असर भारत और यहां के आम लोगों की जेब पर पड़ेगा और हो सकता है कि पेट्रोल आने वाले महीनों में डेढ़ सौ रुपए प्रति लीटर के आंकड़े को भी पार कर जाए। अगर आप इस प्राइस के हिसाब से जाएंगे, जो कच्चे तेल का इस समय जो कीमत है उसके हिसाब से अगर आप जाएंगे तो भारत जैसे देश में आपको पेट्रोल जो है वो डेढ़ सौ रुपए प्रति लीटर के से कम का नहीं मिलना चाहिए। अब ये सरकार के ऊपर है कि सरकार इसमें से कितना हिस्सा खुद अपनी जेब से खर्च करके आपको राहत दे सकती है।
तो दोस्तों आपने न्यूज़ देख लिया। अब देखो उधर से कितने रुपए बैरल में आता है। अभी इंडियन सरकार अपने जेब से मान लो अगर उधर से डेढ़ सौ रुपये लीटर में आता है तो इंडियन सरकार चालीस रुपये अपने पास से लगाएगी, यानी डेढ़ सौ रुपये लीटर में चालीस रुपये अपने पास से देगी तो एक सौ दस रुपये लीटर हमें पड़ेगा। ठीक है, समझ रहे हो ना? तो ऐसा नहीं, अगर सरकार के ऊपर हम ठिकरा फोड़ेंगे तो भाई हमारी मतलब हमारी बेवकूफ़ी है। यह जो प्रॉब्लम है यूक्रेन और रूस की वजह से हो रही है, यानी जो कच्चे तेल के दाम है वो बढ़ गए हैं। तो चलो आपने मतलब आप समझदार हो यार, आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। अब चलिए हम आपको बता देते हैं, अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आप कैसे चेक करेंगे। सबसे पहला जो तरीका है, प्ले स्टोर पे आपको जाना है और आपको सर्च करना है Diesel Petrol price. आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारी एप्लीकेशन है, लेकिन मैं आपको बता दूं आप उन्हीं एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना जिसकी रेटिंग अच्छी हो। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 4.3 की रेटिंग है और 9000 डाउनलोड है इस एप्लीकेशन के, तो यह एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर आपको और सारे एप्लीकेशन मिल जाएंगे, तो आपको इंस्टॉल करके यहाँ से डेली आप चेक कर सकते हैं किस स्टेट में, किस राज्य में कितनी प्राइस है। तो चलिए हम इंस्टॉल कर लेते हैं।
तब तक मैं आपको एक दूसरा तरीका बता देता हूँ। अगर आप एप्लीकेशन नहीं इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको गूगल क्रोम में जाना है और आपको सर्च करना है पेट्रोल प्राइस। जैसे आप सर्च करेंगे आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है, नीचे जाना है, नीचे जाना है, आपको यहाँ पर एक वेबसाइट मिल जाएगी, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि जो इसका इंटरफेस है कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह 9 मार्च का बता रहा है, चेन्नई में कितना है, दिल्ली में कितना है, मुंबई में, कोलकाता, जो मेन मेन शहर है उनका बता रहा है। तो आपको करना कि अगर आप अपने प्रदेश का चेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है, आपको नीचे का ऑप्शन मिल जाएगा। अब जैसे मुझे नागपुर का चेक करना है तो मैंने नागपुर सेलेक्ट कर लिया। अब आपको डीजल या पेट्रोल क्या चेक करना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलो मैं डीजल चेक करना चाहता हूँ। अब आपको गेट प्राइस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नागपुर का पूरा का पूरा लिस्ट आ चुका है, ठीक है। 9 तारीख को कितना, यानी आज कितना है, 8 को कितना था, 7 को कितना है, यहाँ पर सारी की सारी लिस्ट आ चुकी है, आप देख सकते हैं। संडे, मंडे, सैटरडे यहाँ पर ग्राफ भी दिखा देगा, तो आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गई है। अब आपको इसे ओपन करना है। वैसे मैं यार मतलब ओपन नहीं करूंगा, ठीक है। काफ़ी सिंपल सा प्रोसेस है, मैं आपको फटाफट बता देता हूं। तो आपको ओपन करना, ओपन करने के बाद में आपको सिटी सेलेक्ट करना है, किस सिटी का आप देखना चाहते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको सारी की सारी डिटेल मिल जाएगी। तो आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेशन नहीं इंस्टॉल करना चाहते तो आप वेबसाइट से भी चेक कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं वेबसाइट से ही चेक कर लेता हूँ, मुझे एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं, मैं एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि यह छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करना, Share करना, चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।